हे गाइज, सबसे पहले आप सभी को हैपी होली, इस होली सिजन पर हेलो एप पर खुश्यों के रंग जमाएं, और दो करोर रुपे तक के प्राइज जीतिये हेलो के नए होली कैश धमाका के साथ, हेलो एप लाया है होली कैश धमाका, जिस पे आपको कुछ नहीं करना, बस ए पीन से नौ माज के बीच केड़ बकरी की तरह जीते हैं, जीने का असली मसा तो गाउ में है, क्यूं, क्या हुआ माजी, आज गाउं की बहुत याद आ रही है आपको, अरे हाँ बहु, शहर का जीना भी कोई जीना है, लोगों की आधी जिन्दकी तो सड़कों के ट्राफिक में निकल जाती है, और य अली शहर अब पहले जैसा नहीं रहा, क्या मा, जब देखो गाउं के गुणगान गाती रहती हो, ठीक है, इस बान अब बच्चों के कॉलेज की छुटियों में हम सब गाउं चलेंगे, ठीक है, यह ठीक है, पर कुछ दिन की बाद सारा परिवार अपने गाउं चला जाता ह अरे वा, कितनी ताजी और साफ हवा है, कितनी शानती है यहाँ, चल बहू, अब बड़ी आसा खाना बना दे, मज़े से आंगन में बैठ के खाएंगे सुशिला गाउं का माहूल देख बड़ी खुश होती है, दो दिन के बाद गाउं की कुछ औरते सुशिला के घर आती है बड़े दिनों के बाद गाउं आई है सुशिला, हमें तो लगा कि तु सहर जा के गाउं को भूल गई और बतिया, तेरी बहू कैसी है, जो रम मिलवा तो उससे अरे मेरी बहू तो लाखों में एक है, बड़ी किस्मत वाली हूँ मैं, जो मुझे जान की जैसी बहू मिली है हमेशा मेरी सेवा में लगी रहती है, और आज तक कभी पलट कर जवाब नहीं दिया उसने सुशिला की बाते सुनकर सभी औरते हसने लगती है अरे कुछ अभी बोले जा रही है, तब यत तो ठीक है, तेरी बहू चांद से आई है क्या, क्यूं देनो, दुनिया की कोई भी बहू अच्छी होती है क्या सब औरते ममता की हां में हां मिलाती है अरे मैं तो कहती हूँ, दुनिया की हर बहू सास का खून चूसने वाली डायन होती है, डायन मैं तो एक बिल में हजार साब के साथ रह सकती हूँ, लेकिन अपनी बहू के साथ नहीं रह सकती सब औरतों की बाते सुनकर ममता मन ही मन बड़बडाती है अरे ये गाउ सुधर गया लेकिन औरते नहीं सुधरी अगर थोड़ी देर और इनकी बेवकुफी बरी बाते सुनूंगी तो मैं सच में पागल हो जाओंगी फिर सुशिला उन औरतों को घर से दफा कर देती है और राहत की सांस लेती है अरे बहु जरा बाम लाके मेरे सर पर तो लगा दे उन औरतों की फाल तो उबाते सुनकर मेरा सर चकरा गया है इस गाउं की औरतों का तो भगवान ही मालिक है तो अगले दिन सुशिला की सास उससे कहती है अरे बहु तू यहां क्या आराम फर्मान ने आई है आखिर ये तेरा सुसुराल है चल चल घर के कामों में हाथ बटा शहर में कुछ काम धाम तो करती नहीं है जरा अपने आपको तो देख कितने मोटी हो गई है सारा दिन घर का काम करने की बाद शाम को सुशिला आए मेरे कमर आए मेरे पैरों ने तो जवाब दे दिया आज तो मुझसे मक्खी भी न मारी जाएगी अरे बहु जरा आकर मेरे हाथ पैर तो दबा दे जी माजी अभी आती हूँ तभी सुशिला की सास जानकी को रोकती हुए कहती है अरे रोक जा बहु एक दिन काम करके इसको इसकी नान याद आ गई हम लोग तो रोज इतना काम करते हैं कोई जरूरत नहीं इसके हाथ पैर दबाने की सुबह तक सब ठीक हो जाएगा सुशिला अपनी सास की बाते सुनकर हैरान रह जाती है इस तरह धीरे धीरे गाहँ आने के बाद सुशिला की परेशानी शुरू हो जाती है फिर एक दिन अरे आज तो मैं कपिल शर्मा देखूंगी क्योंकि आज संडे है सुशिला जैसे ही टीवी आन करती है तबी बिजली कट जाती है अरे सत्यानाश इस बिजली को भी अभी जाना था इतने दिनों से मैं टीवी सीरियल देख नहीं पाई हमारा देश इतनी तरक्की कर रहा है पर पता नहीं ये गाहँ कब सुधरेगा अरे अब तो दो दिनों के लिए बिजली को भूल जा ये तो यहां रोज की बात है अब इस अंधेरे में रहने की आदत डाल ले हाँ ये बगवान अब क्या होगा उपर से इन मच्छोरों ने जीना हराम कर रखा है दूसरे तरफ घर के काम कर करके और बिना किसी सुविधा के सुशिला तंगा जाती है और उसे शहरी जीवन याद आने लगता है क्यों मा मज़ा आ रहा है न अरे आपने ऐसी सूरत क्यों बना रखी है मुस्कराईये अब हम गाउं में है मोहन के साथ जानकी भी अपनी सास की खिंचाई करती है हाँ हाँ माजी आपी तो यहां की बड़ी तारीफ कर रही थी फिर अभी तो कुछी दिन बीते है वैसे भी अब तो आप यहीं रहने वाली है न अरे नहीं नहीं बहू मैं एक दिन और यहां रुकी तो मर जाओंगी मुझे शहर ले चलो क्या दिन थी कितनी सुखी थी मैं वहाँ ठीक है मा हम कली वापस शहर चले जाएंगे इस तरह सुशिला शहर आ जाती है और फिर कभी दोबारा गाउं जाने की जितन नहीं करती